नमस्कार, स्वागत है आपका KBharatnews पे। मैं हूं आपके साथ पुलकित शुक्ला। हमारे देश में अलग अलग धर्मों के अलग अलग लोग रहते हैं और उनके अलग अलग धार्मिक स्थल भी हैं। अगर हम हिंदू धर्म की बात करें तो भारत में 2 मिलियन यानी करीब 20 लाख से ज़्यादा मंदिर हैं। इसमें वैष्णो देवी, काशी विश्वनाथ मंदिर, केदारनाथ मंदिर, श्री जगन्नाथपुरी, श्री बद्रीनाथ, श्री सोमनाथ, महाकालेश्वर मंदिर, ये भारत के वो प्रसिद्ध मंदिर हैं जिनके बारे में टीवी में देखा या अखबारों में सुना ज़रूर हो। लेकिन हम आज बात करेंगे उस मंदिर की जो लखनऊ से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर सीतापुर जिले में गोमती नदी के बाएं तट पर स्थित है। एक प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ स्थल है। इसका नाम है नैमिषारण्य।
मार्कंडेय पुराण में अनेक बार इसका उल्लेख 8000 ऋषियों की तप स्थली के रूप में किया गया है। इस पुराण के अनुसार इसके किसी गुप्त स्थल में आज भी ऋषियों का स्वाध्यायनुष्ठान चलता है। लोमहर्षण के पुत्र सौती उग्रश्रवा ने यही ऋषियों को पौराणिक कथाएं भी सुनाई थी। नैमिष की उत्पत्ति निमिष शब्द से हुई है, क्योंकि गोरखमुख ने एक निमिष में असुरों की सेना का संहार किया था। कहा यह भी जाता है कि असुरों का विनाश करते वक्त भगवान विष्णु के चक्र की निमि नैमिष में गिर गई थी। लेकिन दूसरे आख्यान के अनुसार जब देवताओं का दल महादेव के नेतृत्व में ब्रह्मा के पास असुरों के आतंक से पीड़ित होकर पहुंचा तो ब्रह्मा ने अपना चक्र छोड़ा और उन्होंने वो स्थान तपस्या के लिए चुना जहां चक्र गिरे थे। नैमिष में जहां चक्र गिरा वो स्थान आज चक्रतीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है। नैमिषारण्य का उल्लेख वाल्मीकि रामायण के युद्धकांड की पुष्पिका में भी किया गया है। पुष्पिका में उल्लेख है कि लव और कुश ने गोमती नदी के किनारे राम के अश्वमेध यज्ञ में 7 दिनों में वाल्मीकि रचित काव्य का गायन किया।
अब आपको बता दें कि नैमिषारण्य स्टेशन से लगभग 1 मील दूर पर चक्रतीर्थ है। वहाँ एक सरोवर है जिसका मध्य भाग गोलाकार है और उससे बाहर बराबर से जल निकलता रहता है। अब उस मध्य के घेरे के बाहर स्नान करने का भी घेरा है जो कि नैमिषारण्य का मुख्य तीर्थ है। इसके किनारे बहुत सारे मंदिर हैं। मुख्य मंदिर भूतनाथ महादेव का है।
इस चक्र तीर्थ की बड़ी महिमा है, क्योंकि कहा यह जाता है कि एक बार 88,000 ऋषि मुनियों ने ब्रह्मा जी से निवेदन की कि जगत कल्याण के लिए और तपस्या के लिए धरती पर शांत भूमि का निर्देश करें। उस वक्त ब्रह्मा जी ने अपने मन से एक चक्र उत्पन्न करके ऋषियों से कहा कि इस चक्र के पीछे चलकर उसका अनुकरण करो। जिस भूमि पर इस चक्र की नेमी गिर जाए तो समझ लेना कि praithvi ka madhybhag वही है और विश्व का सबसे दिव्य भूमि भी वही है।
आपको बता दें कि यहाँ हनुमानगढ़ी, चारों धाम मंदिर, जो कि पहला आश्रम, बालाजी मंदिर, त्रिशक्ति धाम, हत्या हरण तीर्थ, कालिका देवी, कालीपीठ, ये सब प्रमुख दर्शन करने वाले स्थल हैं तथा लालिता माता का भी प्रमुख तीर्थ है। नैमिषारण्य से कुछ ही दूरी पर दधीची कुंड है और कहा जाता है कि वृत्तासुर राक्षस के वध के लिए वज्रायुध का निर्माण करने के लिए फाल्गुनी पूर्णिमा को इंद्र देवताओं इंद्र आदि देवताओं ने महर्षि दधीच से उनकी अस्थियां मांगी थी।
तब महर्षि दधीची ने कहा था कि समस्त तीर्थों में स्नान कर देवताओं के दर्शन करना चाहता है, तो इंद्र ने समस्त तीर्थों और समस्त देवताओं का आवाहन किया। तब सारी पवित्र नदियां और एक सरोवर में मिले और महर्षि दधीची ने स्नान किया। तब से इस कुंड का नाम दधीची कुंड या मिश्रित तीर्थ के नाम से जाना जाता है। और समस्त देवताओं ने 84 कोश के नैमिषारण्य में अपना स्थान ग्रहण किया। दधीची जी ने सभी देवताओं का दर्शन किया। परिक्रमा करने के बाद अपनी अस्थियों को दान में दे दिया। तब से समस्त तीर्थ 35 लाख 3.5 करोड़ तीर्थ और 33 कोटि देवता नैमिषारण्य में वास करते हैं। और आज भी भक्त समस्त तीर्थों और देवताओं का दर्शन 84 कोश परिक्रमा करने के लिए देश विदेश से आते हैं।
देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें KBharatnews. धन्यवाद।